समाजबादी पार्टी के सांसद शफिक कुर रह्मान बर्ध के निधन के बाद भीमार्मी चीफ चंदरुशेखा राजाद संभल में उनके अंतिम दर्शन करने के लिए पहुचे लेकिन पुलिस ने उन्हें यहाँ पर नजर बंद कर दिया। चंदरुशेखा राजाद की माने तो वो संभल से सीधा रामपूर जाना चाहते थे। लेकिन पुलिस ने आगे जाने नहीं दिया बल्कि संभल में ही उन्हें नजर बंद कर दिया। जब पुलिस ने करताओं ने नार्य बाजी शुरू कर दी और चंदर शेखाराजाद और पुलिस कर्मियों के बीच सड़क पर ही जड़क शुरू हो गई यूपी तक की टीम ने चंदर शेखाराजाद से फोन पर बात चीत की चंदर शेखाराजाद ने यूपी तक को बताया कि वो एक सत्रह साल के दलित समाज के यूवक की मौत के मामले में रामपूर जाना चाहते थे बतोर चंदर शेखार रामपूर में पुलिस की गोली से यूवक की हत्या का मामला है अब ऐसे में चंदरशेखाराजाद पीडित परिवार से मुलाकात करने के लिए रामपूर जा रहे थे लेकिन बीच में ही संभल में ही पुलिस ने उन्हें डिटेन कर लिया चंदर शेखार अजाद ने यूपी तक को फोन पर बताया कि उन्होंने पुलिस से आगरह किया कि हमें कम लोगों के साथ ही जाने की इजाज़त दे दी जाए लेकिन पुलिस ने आगे जाने नहीं दिया भीमार्मी चीफ चंदर शेखार अजाद को पुलिस ने रामपूर जाने से रोका और संभल के PWD गेस्ट हाउस में लाया गया मौके पर भारी पुलिस फोर्स दनात रही और भीमार्मी के कारेकरताओं ने जम कर नारे बाजी की चंदर शेखार अजाद को इस गेस्ट हाउस के अंदर कमरे में बंद कर दिया गया अब चंदर शेखार आजाद और पुलिस कर्मियों के बीच होती ये जड़क की तस्वीरे सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है संभल से अभिनव माथूर की रिपोर्ट यूपीता